लॉकडाउन के चौथे चरण में राज्य सरकार ने कई तरह की दुकानों को खोलने की छूट दी है। इसमें प्रदेश भर में करीब दो महीने से बंद ब्यूटी पार्लर और सैलून को राज्य सरकार ने खोलने की अनुमति दे दी है। राजधानी Jaipur में भी मंगलवार से सैलून और ब्यूटी पार्लर्स खुलने लगे हैं। वहीं अधिकतर सैलून पर पहले दिन इक्का दुक्का कस्टमर ही पहुँचे। हालाँकि इस दौरान सैलून और पार्लर संचालक की ओर से सरकार की गाइडलाइन के मुताबिक सोशल डिस्टेंस, मास्क, सैनिटाइजर जैसे तमाम तरह के इंतजाम किए गए। Jaipur के अलग अलग सैलून और ब्यूटी पार्लर्स के हालात का जायजा लिया हमारे संवाददाता हनुमंत सिंह चारण ने।
लॉकडाउन के चौथे चरण का आज दूसरा दिन है। सरकार की ओर से लगातार लॉकडाउन में छूट दी जा रही है, तो वहीं पिछले दो महीने से बंद पड़े सैलून और जो ब्यूटी पार्लर है या नाई की दुकान है उनको खोलने की राज्य सरकार ने कल छूट दे दी है। तो इसके बाद जो है राजधानी Jaipur के कई ब्यूटी पार्लर खुल गए हैं। हालाँकि कई जगह पर अभी साफ सफाइयों का दौर चल रहा है, तो वहीं कई जगह यहाँ पर सैलून पूरी तरीके से तैयार है और कस्टमर भी पहुँचने शुरू हो गए हैं। अभी हम एक सैलून में खड़े, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एंट्री गेट है वहाँ पर बाकायदा सैनिटाइजर लेके खड़े हैं, हैंड सैनिटाइज किया जाएगा। जो भी व्यक्ति इसके अंदर आएगा उसको यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं, मैं अंदर जा रहा हूं तो पहले जो है सैनिटाइज किया जाएगा, इसके बाद जो है यहाँ से एंट्री होगी। हम दिखाना चाहेंगे आपको गेट पर जो है हैंड सैनिटाइजर रखा गया है। अंदर आप देख सकते हैं कि जो कस्टमर भी आए हैं, हालांकि कस्टमर इक्का दुक्का आ रहे हैं, लेकिन कस्टमर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर काम करने वाले कर्मचारी है वो बाकायदा यहाँ पर पूरी तरीके से ग्लव्स और जो मास्क है उसके साथ कटिंग कर रहे हैं और पूरी तरीके से सावधानी रखी जा रही है। इसके अलावा जो है आप देख सकते हैं कि महिलाओं के लिए भी जो है विशेष इंतजाम किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी तरीके से जो है ग्लव्स और मास्क और पूरी तरीके से सावधानी के साथ में जो है यहाँ पर अम, काम चल रहा है। आप देख सकते हैं, इनसे ही बात करते हैं। अ, पिछले दो महीने से बंद थे पार्लर, किस तरह की, की आप जो आज आप पहुंचे हैं पहले?
एक्चुअली अन, बहुत अनएक्सपेक्टेड रहा है ये लॉकडाउन। हम लोगों ने अपनी लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसे सुना है कि कभी कोई ऐसे पूरे वर्ल्ड में ये लॉकडाउन हो जाए। और पार्लर आने की हमेशा से एक पर आदत भी रही है यंग एज से। बंद हुए तो सडनली बहुत सारे काम ऐसे थे जो हम घर पे नहीं कर सकते थे, जैसे आईब्रोज बनवाना, तो इसलिए आज पार्लर खुला है पता चला तो फिर हम लोग रेगुलर कस्टमर्स हैं, इसलिए हमने सोचा हम आज फर्स्ट
अच्छा, महिलाओं को जितना शौक होता है पार्लर जाना, हर दूसरे तीसरे दिन या कहीं तो महिला ऐसी होती है जो एक दिन में दो दो बार पार्लर जाती है, तो उनके लिए कैसे वक्त निकला होगा, आपका कैसा वक्त निकला?
क्योंकि मैं बाय प्रोफेशन प्रोफेसर हूँ, इसलिए इतना जल्दी जल्दी एक दिन में दो बार तो नहीं जा पाती, लेकिन हाँ फिर भी आ, कुछ एक चीज़ ज़रूर ऐसी होती हैं जिनके लिए पार्लर की तरफ देखना ही पड़ता है। और जैसे हैशटैग ब्लंट जो पार्लर है, ये मेरे लिए बिल्कुल एक बहुत होमली फीलिंग देता है बिकॉज़ यहाँ पे हर जना बहुत केयर करके वो करता है। मैं बहुत हैप्पी हूँ कि आज भी जब हम आए हैं तो यहाँ पे सैनिटाइजेशन का बहुत ख्याल रखा गया है। और जैसे मैंने बोला कि कई चीज़ें हैं, जैसे फेशियल करना, आईब्रोज बनवाना, ये ऐसे काम है जो खुद अकेले से नहीं होते, तो खुले हैं तो आज बहुत अच्छा लग रहा है। इनको बहुत मिस किया था।
महिलाएँ हैं, काफ़ी मिस कर रही है क्योंकि लॉकडाउन लंबा चला और लॉकडाउन के दौरान जो है ये पार्लर हो चाहे सैलून हो, सभी तरह के जो दुकानें थी छोटी मोटी वो सब बंद थी, उसको सरकार ने आदेश दे दिया। हम सैलून के जो मालिक है उनसे भी बात करेंगे कि किस तरह की सावधानी है और क्या गाइडलाइन है, हम बात करना चाहेंगे आपसे।
जी।
सर बताएँ, जिस तरीके से सरकार ने गाइडलाइन जारी की है उसके बाद आपने खोलने की अनुमति दी है, क्या-क्या सावधानी है, क्या किस तरीके से?
देखिए, जो सरकार की तरफ से हमें गाइडलाइन आई थी वो कल रात को लेट हमें मिली है। उसमें फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि हमें सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। तो जैसे आपने अभी देखा कि हमारे पास में दस चेयर्स थी पहले, अब हमने उनका फिफ्टी परसेंट कर दिया है। दोनों चेयर्स के बीच में जगह रखी है। हम हमारे स्टाफ को भी फिफ्टी परसेंट स्टाफ को बुला रहे हैं, फिफ्टी परसेंट स्टाफ को हम दूसरी शिफ्ट में बुला रहे हैं। सबके लिए हमने मास्क कंपलसरी कर रखा है, हैंड ग्लव्स सबकी कंपलसरी है। जो भी अंदर आ रहे हैं उनकी हम स्क्रीनिंग कर रहे हैं और उनका टेम्परेचर ले रहे हैं। हम उनका रिकॉर्ड भी मेंटेन कर रहे हैं ताकि कल को अगर भगवान ना करे ऐसा कुछ हो तो हमें उनका मालूम रहे कि कहाँ से कस्टमर आए थे, कौन कस्टमर आए थे और हम गवर्नमेंट की हेल्प कर सकें। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो, और जैसा कि आप देख रहे हैं हाथ सबको धोने हैं और मास्क को पहनना है, ये चीज़ तो नॉर्मल है ही।
सरकार की गाइडलाइन है, गाइडलाइन के मुताबिक यहाँ पर जो भी कस्टमर आ रहा है उसकी बाकायदा पूरी हिस्ट्री है वो नोट की जा रही है। उसका कारण है कहीं अगर कोई कस्टमर बाद में जब पता चलता है अगर कोरोना के संबंधित किसी प्रकार के लक्षण मिल पाए तो उसकी हिस्ट्री जानना बहुत जरूरी है। तो इसके लिए यहाँ पर बाकायदा रजिस्टर पर एंट्री कराई जा रही है, मोबाइल नंबर लिखाई जा रहे हैं। इसके अलावा जो है यहाँ पर जो कुर्सियाँ लगी थी उस कुर्सियों के बीच में दूरी जो है डिस्टेंस, जिस तरीके से सरकार की तरफ से कहा गया है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखना है, आप देख सकते हैं बीच वाली जो कुर्सी है वो यहाँ से हटा दी गई है और जो है एक लंबा गैप रखा गया है ताकि जो है कोई भी कस्टमर आए तो दोनों के बीच एक दूसरे का संपर्क न आए, ताकि ये संक्रमण का खतरा न रहे। कैमरा पर्सन यश माथुर के साथ हनुमान सिंह चारण, A1TV Jaipur.